राम राम जी, क्या हाल चाल है? तो दोस्तों फायर बोल्ट ने अब तक कई सारी लक्स कलेक्शन वाली स्मार्ट वॉचेस लॉन्च करी हैं। तो आज हमारे पास एक और लक्स कलेक्शन वाली वॉच है फायर बोल्ट डैगर। ये सिलिकॉन एंड मेटल स्ट्रैप दोनों ही ऑप्शन में अवेलेबल है और इसकी प्राइस है three four double nine rupees, जो कि लक्स कलेक्शन के हिसाब से एक डिसेंट प्राइस है। और इस प्राइस में हमें 1.43 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, मेटल बिल्ड तो है ही, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, ब्लूटूथ कॉलिंग है और भी ढेर सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। अच्छा, तुम्हारे लिए गुड न्यूज भी है, इसको मैं रीसेल करूंगा अपने ऑनलाइन स्टोर पर। अगर आप इसको डायरेक्टली मुझसे बाय करने में इंटरेस्टेड हो तो आप विजिट कर सकते हो मेरा ऑनलाइन स्टोर। और आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने ऑलरेडी कई सारे प्रोडक्ट यहाँ पर लिस्ट कर रखे हैं, इन पर मैं भारी डिस्काउंट भी देता हूँ, साथ में आपको ओरिजिनल बिल मिलता है और जो रिमेनिंग वारंटी है आपको वो भी मिलेगी। दो तीन दिन के भीतर ये लिस्ट हो जाएगी मेरे ऑनलाइन स्टोर पर और जैसे ही लिस्ट होगी इसकी स्टोरी डाल दूंगा मैं कहाँ पर, Instagram पर। तो मुझे फॉलो जरूर कर लेना Instagram पर, आईडी है शैलेंद्र जीरो वन खरे। और जिन महानुभावों ने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो चैनल को और नोटिफिकेशन का घंटा है वो तो दबाई देना। चलो फिर फटाफट इसका धागा खोलते हैं और देखते हैं भाई इस लक्स कलेक्शन वाली वॉच में कितना दम है। यहाँ हमें कुछ इस तरह का टिपिकल फायर बोल्ट वाला व्हाइट डब्बा मिलता है। यहाँ आप देख सकते हो धोनी साहब बने हुए हैं, कह रहे कि वॉच खरीद लो। बॉक्स के अंदर हमें वही सब डॉक्यूमेंट्स, वारंटी कार्ड और एक डिटेल मैनुअल मिल जाता है। एक मैग्नेटिक चार्जिंग केबल मिलती है। इसके बाद हमें इस तरह की राउंड डायल वाली चमचमाती स्मार्ट वॉच मिलती है। भाई इसका जो फर्स्ट लुक है वो तो मुझे काफी जबरदस्त लग रहा है। ये स्टेनलेस स्टील ब्लैक कलर में है जो मैट फिनिश के साथ आता है। इसमें आपको सिल्वर कलर भी मिल जाता है, साथ में आपको सिलिकॉन स्ट्रैप्स वाले ऑप्शंस भी इसमें देखने को मिलेंगे। इसमें हमें 22 mm के स्ट्रैप्स मिलते हैं, इनको रिप्लेस भी किया जा सकता है। स्ट्रैप्स की लेंथ अगर आपके हाथ में बड़ी होती है तो आपको इसको बाहर से फिक्स करवाना पड़ेगा। इसके साथ इन्होंने कोई टूल नहीं दिया है जिससे आप इसको घर पर ही फिक्स कर पाओ। इस वॉच में हमें फुल स्टेनलेस स्टील बॉडी मिलती है, साथ में ये शॉक प्रूफ भी है। तो यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी में किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है। अच्छा, मुझे इसकी एक बात और अच्छी लगी, इसका जो वेट है वो काफी कम है, ओनली 67 ग्राम। जो नॉर्मली हमने लक्स कलेक्शन वाली वॉचेस देखी है उनका वेट थोड़ा सा ज्यादा होता है और वो बल्कि होती है। तो जब आप इसको हाथ में पहनोगे तो ये आपको काफी लाइट वेट फील कराएगी। इसके साइड में हमें यहाँ पर दो बटन मिल जाते हैं। पहले बटन से आप मेन्यू को ओपन कर सकते हो और दूसरा बटन से आप पावर को ऑन ऑफ कर सकते हो। Other Bluetooth calling smart watch की तरह बैक साइड में हमें एक माइक्रोफोन मिल जाता है, साइड में एक स्पीकर ग्रिल मिल जाता है। बैक साइड में ही हमें एक चार्जिंग पॉइंट मिल जाएगा और बैक साइड के सेंटर में सेंसर पॉइंट लगे हुए हैं। इसको हाथ में पहनने पर आप देख सकते हो कितना बढ़िया लुक आ रहा है। इसको आप अपने ऑफिस वगैरह में पहन सकते हो, पार्टीज वगैरह में पहन सकते हो और अगर आप चाहते हो आपको रेगुलर यूज में भी इसको पहनना है तब भी आप इसको वहां पर पहन सकते हो। हालांकि इसका डायल थोड़ा सा बड़ा लगता है तो जिनकी कलाइयां पतली है उनके हाथों में ये अच्छी नहीं लगेगी। इसके डिस्प्ले पे आते हैं तो काफी जबरदस्त डिस्प्ले हमें इसमें देखने को मिलता है। 1.43 इंच का सुपर एमोलेड डिस्प्ले इसमें दिया गया है। साथ में आपको 466 इंटू 466 पिक्सल्स का हाई रेजोल्यूशन मिलता है। 600 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। रिफ्रेश रेट तो यहाँ पर मेंशन नहीं करी गई है, बट भाई इसकी जो स्क्रीन है काफी स्मूथ है। तो जब भी आप ऑपरेशन करोगे, स्वैप करोगे या अप डाउन करोगे काफी स्मूथली चलता है और मजा वही आता है 60 हर्ट्ज वाला। वॉच में हमें वन डिग्री का व्यू एंगल मिलता है, तो वॉच को आपको पूरा इस तरह से देखने की जरूरत नहीं है, आप ऐसा भी करोगे तब भी आपको दिख जाएगा। इसका डिस्प्ले इंडोर आउटडोर बढ़िया से काम करता है, इवन आप डायरेक्ट सनलाइट में भी इसको यूज कर सकते हो। इंडोर में आप ब्राइटनेस के लेवल को एकदम लोएस्ट करके भी इसको यूज कर सकते हो। इसमें हमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी मिलता है, एक एनालॉग डायल मिल जाता है और एक डिजिटल डायल मिल जाता है जो कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। इनबिल्ट वॉच फेसेस में ब्रांड ने यहाँ पे थोड़ी सी कंजूसी कर ली है, केवल तीन या चार ही इसमें इनबिल्ट वॉच फेसेस दिए हुए हैं। इसके अलावा आपको hundred plus watch faces watch library में मिल जाते हैं, जिनको आप ऐप के थ्रू डाउनलोड कर सकते हो और सेट कर सकते हो। और अगर आप लाइब्रेरी में देखोगे तो काफी अच्छे अच्छे वॉच फेसेस यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अलावा यहाँ पर कस्टमाइज वॉच फेस का भी सपोर्ट दिया गया है, तो आप अपनी फोटो शोटो लगा सकते हो और जो दूसरे ढेर सारे कस्टमाइजेशन है वो भी आप इसमें कर सकते हो। स्क्रीन बेजल्स की बात करें तो इसमें स्क्रीन बेजल्स ना के बराबर है और आपको डिस्प्ले कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अच्छा खासा आपको व्यूइंग एरिया डिस्प्ले में मिल जाता है। इसके कुछ अदर फीचर्स की बात करते हैं। राइज टू बैक का फीचर मिल जाता है, एआई वॉइस असिस्टेंट का सपोर्ट दिया गया है, I P sixty eight rated है तो वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंट है। इससे आप कैमरा कंट्रोल कर सकते हो और वॉच के थ्रू फोटो क्लिक कर सकते हो। इसमें हमें म्यूजिक कंट्रोल भी मिल जाता है। वॉच से आप अपने सॉन्ग में म्यूजिक प्ले कर सकते हो, नेक्स्ट या प्रीवियस सॉन्ग प्ले कर सकते हो, वॉल्यूम को अप डाउन कर सकते हो। तो अपने फोन का सॉन्ग आप इस वाली वॉच में भी सुन सकते हो।
कुछ ऐसा हो तुम तुम ना रहो, कुछ ऐसा हो।
ब्लूटूथ कॉलिंग के बिना तो आज किसी भी वॉच को स्मार्ट माना ही नहीं जाता है। तो इसके अंदर हमें ब्लूटूथ कॉलिंग भी मिलती है। जब कॉल आता है तो कुछ इस तरह का नोटिफिकेशन मिल जाता है। करने के बाद आप यहाँ से म्यूट कर सकते हो, वॉल्यूम को अप डाउन कर सकते हो। वॉच में हमें डायल पैड मिल जाता है, तो आप डायरेक्टली किसी भी नंबर को यहाँ से डायल कर सकते हो। टेन कॉन्टेक्ट्स आप मोबाइल ऐप के थ्रू सेव कर सकते हो। कॉल हिस्ट्री आप यहाँ से चेक कर सकते हो।
कृपया इच्छित विकल्प का चयन करें। एक महीने तक की वैधता वाले प्लान की जानकारी के लिए एक दबाएं।
दोस्तों ये है इसका माइक टेस्ट। तो जब भी आप किसी को कॉल करोगे ब्लूटूथ कॉलिंग से तो इस तरह की ऑडियो क्वालिटी आपको इसमें मिलेगी। इससे आपको क्लियर कट अंदाजा लग जाएगा कि किस तरह का ऑडियो सामने वाले को सुनाई देगा जब भी आप ब्लूटूथ कॉलिंग करोगे। दोस्तों अब आता है हमारा फेवरेट क्वेश्चन कि क्या इस वॉच में कैलकुलेटर है? तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों आंसर है हाँ, इस वॉच में कैलकुलेटर है, बट इसमें गेम्स नहीं है। तो बाहर जा रहा है हो, रास्ते में मन हो रहा है वॉच में गेम खेलने का, तो वो आप इसमें नहीं कर पाओगे। इसमें हमें हंड्रेड प्लस स्पोर्ट्स मोड मिल जाते हैं, कुछ इस तरह की लिस्ट मिलती है। बाकी के स्पोर्ट्स मोड को आप ऐप के थ्रू ऐड कर सकते हो या रिमूव कर सकते हो। उधर स्मार्ट वॉचेस की तरह इसमें हमें मल्टीपल हेल्थ ट्रैकर्स भी मिलते हैं। इसमें हमें हार्ट रेट मॉनिटर मिलता है, स्लीप मॉनिटर मिल जाता है, S P O two monitor मिल जाता है, स्ट्रेस मॉनिटर मिल जाता है, ब्रीथिंग एक्सरसाइज का ऑप्शन भी मिल जाता है। इनको मैंने ऑक्सीमीटर के साथ टेस्ट किया है और इनकी एक्यूरेसी बढ़िया है। इनको जब मैंने नॉन लिविंग थिंग्स के साथ टेस्ट किया तो इसमें ये क्लियर कट एरर भी दे देता है। दोस्तों अब आते हैं इसके बैटरी बैकअप पर। तो वॉच बड़ी है तो इसकी बैटरी भी बड़ी है, तो इसके अंदर हमें चार सौ एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है जो आपको देती है एक दिन का स्टैंडर्ड बैटरी बैकअप। चार से पांच दिन का आपको बैकअप मिल जाएगा जब आप इससे एक्टिवली ब्लूटूथ कॉलिंग करोगे। पच्चीस दिन का आपको इसमें स्टैंड बाई टाइम भी मिलता है। इसकी बैटरी बड़ी है तो इसको चार्ज होने में भी ज्यादा टाइम लगता है, ढाई से तीन घंटा आपको इसको हंड्रेड परसेंट चार्ज होने में लगेगा। दोस्तों यूआई की बात करते हैं तो सबसे पहले स्क्रीन पर कुछ इस तरह से टैप करके आप वॉच फेसेस को चेंज कर सकते हो। इसको स्वैप अप करने पर आप देख सकते हो जो ऐप नोटिफिकेशन है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो जिस जिस ऐप के नोटिफिकेशन आपने ऑन कर रखे होंगे उनके नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर दिख जाएंगे। ये वाली वॉच हिंदी मैसेजेस को भी सपोर्ट करती है, तो यहाँ पर आप हिंदी क्लियर देख सकते हो। इसको लेफ्ट स्वैप करते हैं और यहाँ पर हमें ऐप्स के शॉर्टकट्स देखने को मिल जाएंगे। ये हमारे कुछ हेल्थ ट्रैकर्स आ गए हैं, वेदर है, म्यूजिक है। इसके बाद अगर आपको नया कोई शॉर्टकट ऐड करना है तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। इसको स्वाइप डाउन करते हैं और यहाँ पर हमें इतने सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ब्राइटनेस को एडजस्ट करने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर पावर सेविंग मोड मिल जाता है, do not disturb का ऑप्शन है। इसके बाद यहाँ पर एक ये ऑप्शन दिया हुआ है, तो अगर आपको कॉल का ऑडियो वॉच में नहीं चाहिए तो आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके बाद अगर आपको फोन की मीडिया वॉच में नहीं सुनना है तो उसको भी आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। इसके बाद टॉर्च का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर है फाइंड माई फोन, तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके फोन में रिंग बजने लगेगी। इसके बाद यहाँ पर हमें सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें मल्टीपल सेटिंग्स दी हुई है। सबसे पहले है मेन्यू स्टाइल, तो तीन तरह की आपको इसमें मेन्यू स्टाइल मिल जाएंगी। पर डिस्प्ले पे आते हैं तो अगेन हमें यहाँ पर मिलता है वॉच फेस स्विच, तो वॉच पे चेंज कर सकते हो। ब्राइटनेस कम ज्यादा करना है तो यहाँ से कर सकते हो। स्क्रीन टाइम कितना रखना है वो आप यहाँ से सेट कर सकते हो, तो पांच से थर्टी सेकंड के ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन है राइज टू बैक, तो राइज टू बैक का आप टाइम सेकंड्स में यहाँ पर सेट कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर हमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है। इसको लेफ्ट स्वाइप करते हैं और यहाँ पर हमें इस तरह का मेन्यू मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ पर डायल पैड का ऑप्शन है, इसके बाद कॉन्टैक्ट्स हैं, कॉल रिकॉर्ड्स वगैरह है। इसके बाद वॉइस असिस्टेंट का ऑप्शन दिया हुआ है। डेटा है तो एक्टिविटी डेटा आपका यहाँ रहेगा। इसके बाद यहाँ पर हमारे सारे सारे स्पोर्ट्स मोड दिए हुए हैं। स्पोर्ट्स मोड के जो रिकॉर्ड होता है वो यहाँ पर सेव होगा। इसके बाद ये हमारे हेल्थ ट्रैकर्स देखने को मिल जाते हैं, मैसेजेस है, वेदर अपडेट है, female health trackers and monitors हैं। इसके बाद यहाँ पर म्यूजिक का ऑप्शन दिया हुआ है, ब्रीथिंग एक्सरसाइज है, स्टॉप वॉच है, टाइमर है, अलार्म क्लॉक है, टाइम वगैरह सेट कर सकते हो। फाइंड फोन का ऑप्शन है और हमारा फेमस कैलकुलेटर भी यहाँ पर दिया गया है, तो कोई भी चीज आप यहाँ से जोड़ घटाना कर सकते हो। इसके बाद सेटिंग्स है जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। यहाँ पे जो पहला वाला बटन दिया हुआ है इसको प्रेस करने पर मेन्यू ओपन हो जाता है और इस मेन्यू को हम ऑलरेडी देख चुके हैं। नीचे वाला बटन पावर ऑन ऑफ के काम आता है, इससे आप पावर ऑन ऑफ कर सकते हो कुछ इस तरह से। इसके मोबाइल ऐप की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें फिट क्लाउड प्रो ऐप का सपोर्ट मिलता है। और भाई मुझे तो ना ये फायर बोल्ट की माया ही समझ में नहीं आती है कि करते क्या रहते हैं यार ये, हर दो चार वॉच के बाद फिर एक अलग ऐप, फिर एक अलग ऐप। भाई नॉइस की तरह आप एक ऐप बना लो, उसी का सपोर्ट सारी वॉच में डाल दो, काम खत्म है। हम करते हैं ऐप को और आप देख सकते हो सबसे पहले होम स्क्रीन पर हमें जो भी हमारे हेल्थ ट्रैकर्स होते हैं उनका डेटा सिंक होकर यहाँ पर आ जाता है। अब चलते हैं दूसरे टैब में जो कि है डिवाइस इन्फो, और यहाँ पर हमें अपनी डिवाइस की सारी इन्फो मिल जाती है। सबसे पहले ये कनेक्टेड दिखा रहा है, अगर आपको इसको अनपेयर करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो। इसके बाद पहला ऑप्शन यहाँ पर है पुश नोटिफिकेशंस का, तो जिस जिस ऐप के नोटिफिकेशंस आपको अपनी वॉच में चाहिए वो आप यहाँ से इनेबल डिसेबल कर सकते हो। इसके बाद अलार्म सेट करना है तो यहाँ से कर सकते हो। इसके बाद एक्टिविटी रिमाइंडर वगैरह है उनको इनेबल डिसेबल कर सकते हो। ड्रिंक वाटर रिमाइंडर है उसको इनेबल डिसेबल कर सकते हो। यहाँ पर डायल लाइब्रेरी दी गई है, यहाँ से आप किसी भी क्लाउड बेस्ड वॉच फेस को इंस्टॉल करके सेट कर सकते हो अपनी वॉच में। ये वाला जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर क्लिक करके कस्टमाइज वॉच फेस सेट कर सकते हो। जो भी वॉच फेसेस आप ऑलरेडी यूज कर चुके हो वो चले जाते हैं आपके माई डायल्स में। इसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन दिया गया है स्पोर्ट पुश का, तो अगर आपको कोई भी नया स्पोर्ट्स मोड ऐड करना है या वॉच में से किसी को रिमूव करना है तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो इतने सारे स्पोर्ट्स मोड के ऑप्शन दिए हुए हैं। इसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन है वेदर रिपोर्ट्स का, तो यहाँ से आप इसको एनेबल डिसेबल कर सकते हो। राइज टू बैक को एनेबल डिसेबल आप यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन है एलिवेटेड हार्ट रेट मेजरमेंट का, तो यहाँ से उसको एनेबल डिसेबल कर सकते हो। ऑटोमेटिक हार्ट रेट मॉनिटर को स्टार्ट कर सकते हो या ऑफ कर सकते हो।
यहाँ पर अगला ऑप्शन है फाइंड माई वॉच का, तो इस पर आप क्लिक करोगे तो वॉच वाइब्रेट होने लगती है कुछ इस तरह से। बट ये कुछ खास यूजफुल नहीं है क्योंकि वाइब्रेशन से आप उसको पता नहीं लगा पाओगे। यहाँ से आप अपना रिस्ट प्रेफरेंस सेट कर सकते हो कि आपको लेफ्ट हैंड में पहनना है या राइट हैंड में पहनना है। आवर्स स्टाइल आप सेट कर सकते हो। फ्रिक्वेंट कॉन्टैक्ट्स के अंदर जाके आप किसी भी टेन कॉन्टैक्ट्स को सेव कर सकते हो और उसको सिंक कर सकते हो वॉच में। इसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन है सेक फोटोग्राफ का, तो आप अपने फोन का कैमरा वॉच के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो और फोटो वगैरह क्लिक कर सकते हो। स्टोर फैक्ट्री सेटिंग्स यहाँ पे दी गई है, तो उसको एज अ फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन है प्रोफाइल का, तो यहाँ से आप अपनी पूरी पूरी प्रोफाइल मेंटेन कर सकते हो, गूगल फिट को इससे कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर कुछ और सेटिंग्स दी गई हैं। तो दोस्तों कंक्लूड कर लेते हैं इस वीडियो को। तो मुझे लगता है कि चौंतीस सौ निन्यानवे में ये एक अच्छा ऑप्शन है और आप इसको चेकआउट कर सकते हो। इस प्राइस में आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है, मेटल बिल्ड तो है ही, ब्लूटूथ कॉलिंग है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, तो काफी जबरदस्त मुझे ये वॉच लग रही है। इसकी लिंक डाल दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इस प्रोडक्ट को चेकआउट कर सकते हो। और आपके लिए गुड न्यूज ये है कि मैं इसको रीसेल करूंगा अपने ऑनलाइन स्टोर पर, तो आप विजिट कर सकते हो मेरा ऑनलाइन स्टोर। तो इसमें मैं आपको डिस्काउंट भी दूंगा, साथ में आपको बिल एंड वारंटी भी मिलेगी। और यहाँ आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी कई सारी smart watches, T W S, neckband list कर रखे हैं, तो अगर आपको इनमें से भी कोई प्रोडक्ट पसंद आता है तो आप उसको भी परचेस कर सकते हो। दो तीन दिन के भीतर ये लिस्ट हो जाएगी मेरे ऑनलाइन स्टोर पर और इसकी मैं स्टोरी डाल दूंगा अपने Instagram पर, तो आप मुझे फॉलो जरूर कर लेना Instagram पर, आईडी है Shailendra zero one Khare. जिन महानुभावों ने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लो चैनल को और नोटिफिकेशन की बेल भी ऑन कर लेना। दोस्तों अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है इस वॉच को लेके, इसके फीचर्स को लेके, तो वो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। आप मुझसे Instagram पर भी क्वेश्चन वगैरह कर सकते हो, तो इसकी मैं रील वगैरह डालूंगा, उस पर आप मुझे कमेंट कर देना और कमेंट बॉक्स में ही मैं आपको आंसर कर दूंगा। दोस्तों अगर आप मेरे ब्लॉग्स देखने में इंटरेस्टेड हो तो विजिट करो मेरा blog channel Mansi Shail blogs, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए दोस्तों अब लेते हैं विदा, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।